चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियो की सूचनाएं आपको मिलती रहें। दस बचकर पचपन मिनट तक रहेगा। इसके बाद कृतिका नक्षत्र शुरू होगा। अपने आगामी शुभ समय पर विश्वास रखें और चिंताओं को त्याग दें। खुशियां, चिंताओं को छोड़ने और परिवर्तन को अपनाने से मिलती हैं। अगर आप कोई नया काम या व्यापार शुरू करना चाहते हैं, तो आपको अपने आसपास के लोगों का पूरा सहयोग मिलेगा। सोशल गृप्स या क्लब्स के माध्यम से नेटवर्किंग आपके लिए भाग्यशाली होगी। आपका आकरशन नए मित्र बनाने या अपने मौझूदा रिष्टों को समय और ध्यान देने में मदद करेगा। धोखा धड़ी से बचने के लिए खर्च करने और कीमती चीजों के प्रति सतर्क रहें। आत्म निरीक्षन के माध्यम से अपने जीवन में सुधार लाएं। अपने सपनों और लक्षियों का पुनर मूल्यांकन करने के लिए समय निकालें। आज आप उन मामलों में अधिक रुची दिखाएंगे जिन्हें आपने काफी समय से अनदेखा कर रखा था। आपके पडोसियों, सहपाठियों और दोस्तों के साथ संबंध आपकी प्राथमिक्ता हो सकते हैं। इस अवधि में बातचीत और बहस की भी संभावना है। अपनी उपस्थिती का मूल्यांकन करें जिससे आपके आसपास के लोगों पर भी प्रभाव पड़ेगा। आपका ध्यान आपकी पेशेवर गतिविधियों पर केंद्रित रहेगा। अपने जुनून को नया मोड देने के लिए किसी भी हद तक जाना एक अच्छे विजेता की पहचान है। जीवन में लगातार समस्याओं का सामना करना स्वाभाविक है। और आप भी इन चुनौतियों का सामना करते हुए काफी मजबूत हो गए हैं। आप चुनौतियों को जीवन का एक अंग मानते हैं। अचानक से आपके अच्छे चलते हुए व्यवसाय में काफी समस्याओं उत्पन्न हो गई हैं। और अभी तक आप उनका समाधान भी नहीं ढूंड पाए हैं। आप खुद पर ही संदेह करने लगे हैं। आपको खुद को कमजोर नहीं पढ़ने देना है, वरना परिस्थितियां आप पर हावी हो जाएंगी। हो सकता है कि बाहरी संघर्ष के साथ साथ आपके मन में भी आंतरिक संघर्ष जारी हो। लोगों की अपेक्षाओं को हमेशा पूरा करने की कोशिश आपके जीवन में सर्वश्रेष्ठ बने रहने का दबाव डालने लगेगी, जो आपको ठका देगा। आपकी इच्छा शक्ती भी कम होने लगेगी। किसी भी स्थिती में जीत आपके आत्म बल और हिम्मत के कारण ही प्राप्त होगी। आपको अडिग रहकर सभी स्थितियों का सामना करना है और आप यह कर भी पाएंगे। आज का दिन आपके लिए परसपर सहयोग की भावना लेकर आएगा। सामाजिक क्षेत्रों में आपकी भागीदारी और समर्थन प्राप्त करना संभव है। इस समय को उपयोगी बनाने के लिए अपने सामाजिक नेटवर्क को मजबूत करें और अपने सपनों की दिशा में कदम बढ़ाएं। कारिरत लोग अपने कामों से सम्मान प्राप्त करेंगे और उनके मित्रों की संख्या में वृद्धि होगी। आपको अपने वाणी की मधुर्ता को बनाए रखने की आवश्यक्ता है। छोटे बच्चे आपके साथ मौज मस्ती करते नजर आएंगे लेकिन जीवन साथी से विवाद के कारण आपको अकेला पन महसूस हो सकता है। इसलिए आप इसे समय रहते समाप्त करने की कोशिश करें। आपको दफ्तर के कामों में किसी सहयोगी की आवश्यक्ता हो सकती है। पारिवारिक स्थिति की बात करें तो आपके खर्चे बहुत अधिक बढ़ सकते हैं। जिससे आप तनाव में आ सकते हैं। आपका स्वास्थे भी अच्छा रह सकता है। लेकिन वाहन चलाते समय सावधानी बरतें, अन्यथा दुरघटना हो सकती है। व्यापार करने वाले जातकों को आज आर्थिक लाभ प्राप्त हो सकता है। जिससे आप अपने व्यापार से संबंधित कोई नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। युवा जातकों की बात करें, तो यदि उनके किसी के साथ प्रेम संबंध है, तो आज उनकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। धन का लेंदेन करते समय सावधानी बरतें, अन्यथा कोई व्यक्ति आपके साथ धोखा कर सकता है। अन्जान लोगों पर बिलकुल भी भरोसा न करें। बात करते हैं लव लाइफ की। दीर्ग कालिक निवेश या खरीदारी आज दुरगटना का कारण हो सकती है। धोखा धड़ी का शिकार होने से बचने के लिए सावधानी पूरवक विचार करें। स्वास्थ्य समस्याओं में समय व्यतीत होगा क्योंकि आप अपने साथी के परिवार की मदद कर रहे हैं। बड़ा भाई आपको ऐसे नए सामाजिक समूह से जोड़ सकता है जहां नेटवर्किंग की अलग संभावना है। और आपके विचारों के प्रती सकारात्मक सोच रहे हैं। आपके साथी के परिवार की मदद करने के कारण स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बड़ा भाई आपको ऐसे नए सामाजिक दाइरे से जोड़ सकता है जहां नेटवर्किंग की नई संभावनाएं होंगी। विभिन्न लोग आपकी ओर आकरशित हो रहे हैं और आपके विचारों के प्रती सकारात्मक दृष्टिकोंड रख रहे हैं कि उनके वरिष्ठ अधिकारी उनसे नाराज हों। सकते हैं। आपको अपने काम पर अधिक ध्यान देने की आवश्यक्ता है ताकि किसी प्रकार की गलती न हो। आर्थिक समस्याओं के चलते आपको अपने खर्चों में कटौती करनी पड़ सकती हैं। जिससे आप थोड़ा चिंतित महसूस कर सकते हैं। आपके परिवार में किसी बात क लेकर रोक टोक हो सकती है। लेकिन आज माता पिता को संतान से जुड़ी कोई शुभ सूचना मिल सकती है जिससे आपका मन प्रसन रहेगा। इसके अलावा भाई बेहन के विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। आज आप भगवान का धन्यवाद करने के लिए किसी मंदिर में जा सकते हैं। अपने साथी से अपनी चिंताओं के बारे में खुल कर बात करें। वे सुनने के लिए तैयार हैं। दिल के मामले आज आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप स्वयम को स्थिर और सुरक्षित महसूस करेंगे। और आपके आकरशन की शक्ती उच्च इस तर पर होगी। जिसे आप चाहते हैं उसके आने का इंतजार करें। यौन गतिविधियां भी इस समय आपके लिए विशेश रहेंगी। अपने रिष्टे के लक्षियों पर काम करें और जो चाहते हैं उस पर अटल रहें। याद रखें दुनिया की सबसे खुबसूर आर्थिक तनाव का हो सकता है। लेकिन आज जो भी योजनाय बनाएंगे वे आपके भविश्य के लिए लाबकारी साबित होंगी। व्यापारी वर्ग के जातक अपने कामकाज में कुछ बदलाव कर सकते हैं। यह बदलाव शुरुआत में तनाव पूर्ण हो सकता है। ल कामकाज में लापरवाही कर सकते हैं जिससे उनके वरिष्ट अधिकारी नाराज हो सकते हैं। अंजान लोगों पर भरोसा न करें और किसी भी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से पहले अच्छे से जाच कर लें। दीर्ग कालिक निवेश और खरीदारी करते समय सावधान स्वास्थ्य समस्याओं का ध्यान रखें और किसी भी अप्रिय घटना से बचने के लिए सावधानी बढ़तें। आज का दिन आपके कामकाज के लिए चुनौती पूर्ण हो सकता है लेकिन आपको अपनी मेहनत का फल मिलेगा। नए कलब या समूह का हिस्सा बनकर नेटव अच्छा रहेगा। गलतियों से सीखें और आगे बढ़ें। अगर आपको शुगर की समस्या है तो आज विशेश ध्यान दें। शुगर का स्तर बढ़ सकता है। इसलिए नियमित जांच और दवाओं में कोई लापरवाही न करें। स्वास्थ्य का विशेश ध्यान रख अपने विचारों को व्यक्त करने में संकोच न करें। गलतियों से सीखें और आगे बढ़ें। जीवन में सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुब हो।